Hello friends and welcome back to Chikis Biology another video tutorial. In this video tutorial I am going to discuss about BSc Forestry course. आज हम लोग बात करेंगे BSc Forestry course के बारे में और इस course के बाद में क्या best career options हैं? उन सभी best career options के बारे में भी हम आज अपनी इस वीडियो में discuss करेंगे. तो friends आप लोगों को क्या करना है? आप लोगों को इस वीडियो को starting से लेके end तक देखना है. इस वीडियो को आप लोगों को बिल्कुल भी skip नहीं करना है. क्योंकि जो important and crucial points नहीं आप लोगों के साथ में discuss करूंगा. वो सभी important and crucial points आप लोग अच्छे से understand नहीं कर पाएंगे. अगर आप लोग इस वीडियो को starting से लेके end तक नहीं देखते हैं तो. तो friends हम लोग start करते हैं. सबसे पहले जो हमारा B.Sc. Forestry course है. ये हमारा 4-year का course है. ये एक important and crucial point है. ठीक है? ये 4-year का course है. और कई universities जो होती हैं वो इसको semester wise कराती हैं. और कई universities इसको year wise कराती हैं. ठीक है? तो friends इसके लिए जो eligibility है वो है PCV. यानि physics, chemistry, biology. आप लोगों के पास में physics, chemistry, biology होना चाहिए. आपके 12th class में. तब आप लोग इस course को कर सकते हैं. ठीक है? नेस्ट हम लोग बात करते हैं. Job profiles in forestry. Job profiles क्या हो सकती हैं अगर आप लोग BSC forestry course कर लेते हैं. ठीक है? तो friends जो प्रोफाइल्स जो आप लोगों की हैं आप लोग forester बन सकते हैं. ठीक है? First of all. Second, आप लोग forest range officer बन सकते हैं. Third, आप लोग lecturer और teacher बन सकते हैं इसी field में. बट इसके लिए आप लोगों को master degree करनी पड़ेगी आप PhD course करना पड़ेगा इसी stream से. ठीक है? Next हम लोग बात करते हैं. Forestry technician आप लोग बन सकते हैं. आप लोग forest officer बन सकते हैं. आप लोग forestry staff में जा सकते हैं. आप लोग forest professionals बन सकते हैं. आप लोग natural resource technician बन सकते हैं. आप लोग operations forester बन सकते हैं. आप लोग senior forestry consultant आप लोग बन सकते हैं. आप लोग forester, CDB, culturist आप लोग बन सकते हैं. आप लोग field investigator बन सकते हैं. आप लोग sales and business development officer बन सकते हैं. इसी forestry field में ठीक है आप लोग auditor forestry बन सकते हैं ठीक है और आप लोग forestry में auditor की तरह आप लोग work कर सकते हैं तो यहाँ पर हमारी कुछ important जो profiles थी जो आप लोगों को मिल सकती है या आप लोग इनमें जा सकते हैं after BSC forestry course ठीक है तो friends आप लोगों को क्या करना है कि आप लोगों को जो भी आप लोगों के आप लोगों का जो लाइफ इस्टाइल है आपके लाइफ इस्टाइल के कोर्डिंग जो भी यहाँ पर जो प्रोफाइल आप लोगों को सूट आए after this course आप लोग उस जो प्रोफाइल में जा जादा इसकोप है और यह एक जोग औरेंटीड एक तरह से फिल्ड है बीएसी फोरेश्ट्री अगर आप लोग कर लेते हैं फोरेश्ट्री जो है एक जोग औरेंटीड फिल्ड है इसमें आप लोगों को जोब जो है वो इसली मिल जाती है नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं वर आप लोगों के working areas हो सकते हैं, तो आप लोग educational institutions में जा सकते हैं, और educational institutions में आप लोग तभी जा सकते हैं, अगर आप लोग इसी stream से MSC करें या इसी stream से आप लोग PhD फर्दर proceed करें, ठीक है, next हम लोग बात करते हैं, seed and nursery companies में आप लोग जा सकते हैं, seed and nursery companies में आप लोग जा सकते हैं, आप लोग forest services में जा सकते हैं, आप लोग food companies में जा सकते हैं, land management agencies के साथ में आप लोग काम कर सकते हैं, आप लोग plant health inspection services में आप लोग जा सकते हैं, आप लोग plant resources labs होती हैं, उसमें आप लोग जा सकते हैं, आप लोग biotechnology firms में आप लोग काम कर स recruit करती है ठीक है आप लोग biological supply houses में आप लोग work कर सकते हैं आप लोग chemical industries में work कर सकते हैं after this course तो इस course को करने के बाद आप लोगों के साथ आप लोगों के लिए बहुत सारे future को लेके बहुत सारे options खुल जाते हैं तो आप लोग किसी भी एक option को चूज कर सकते हैं then आप लोग महाँ पर switch कर सकते हैं तो friends अगर आप लोगों को further इसी field में आप लोगों को academics में आप लोगों को रहना है ठीक है तो आप लोग further आप लोग MSC forestry course कर सकते हैं आप लोग इसी stream में PhD course कर सकते हैं इस वीडियो से related अगर आपका कोई question है आपकी कोई query है तो आप लोग उसको वीडियो के नीचे comment box में टाइप कर सकते हैं मैं आपकी हर एक problem को solve करने की पूसिस करूंगा और आगे आने माली जो हमारी वीडियो हैं उनमें हम लोग जो भी एसी forestry या MSC forestry या PhD forestry course कराते हैं हमारे इडिया के अंदर रेपोटेटी जो colleges हैं उनके बारे में discuss करेंगे तो अगर आप लोग चाहते हैं कि मैं future में भी आप लोगों को एसी वीडियो प्रोवाइड कराते रहूं तो please friends मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं बोले और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा देखें ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें ज़्यादा शेर करें so thank you friends thank you for watching